तो नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका मेरे यूट्यूब चैनल अच्टी चुरा में तो आज का जो ब्लोग है स्पेशली बहुत ही खास होने बाला क्योंकि पीछे का नजार आप देखकर समझ गए होंगे तो मैं आया था अपनी अध्वारी में तो अध्वारी से आया हूँ सिधे मैं इधर मंदिर तो जहां का जगा का नाम है गूड़ोनी तो यहां पर रहते हैं गूड़नाग जी तो यहां मंदिर में आया हूँ मैं अभी बजरे सुबा के साथ तो दिखाता हूँ मैं आपको वी स्क्राइब करना नहीं मिलते हैं वीडियो के एंड में तो यह है गोंड़नाग जी का मंदिर कि यह आप देख सकते हैं कि यह मौर्थिया और बाहर का नजारा मैं आपको दिखाता हूँ यह देखिए ठीक मंदिर के नीचे यहां पर जो है पानी निकलता है आप देख सकते हैं यह देखिए एकदम नैचुरल वाटर यह देख सकते हैं कर देखिए और इतना ठंदा पानी है की पुछो ही मत आ है और यह देखिए कर देखिए यहां का जो है त्रिश्य है और यह आप देख सकते हैं यहां से एकदम पानी गाइब हो जाता है नीचे को जा रहा है यह देखिए और यह है मंदिर का सामने से नजा रहा है आप देखी रहे हैं तो वीडियो में बने रहे हैं आगे का मैं द्रिश्य आपको दिखाता हूं यहां कि जो हर्याली है एक बहुत ही सुंदर मन महुक द्रिश्य है यह देखिए यहां पार यह नाचुरल पानी गोर इतना ठंडा होता है यह देख सकते हैं आप यहीं से निकलता है यह यह जा रहा नीचे को यह देखिए यहां कि हर्याली चार और हर्याली है कभी भी आप लोग यहां पर घूम ले आ सकते हैं आप देख सकते हैं यह देखिए इस गहांस को नियुक्त इसके कारण बिल्कुल ही हर्याली है हिजो आज घ्रुन के लिए घास भी कफी पहले जो था तो बारिश नहीं आ रही थी जिसके कारण जो है पशों का भी पेट नहीं भर रहा था और आज गल जो है कंटिनीव बारिश आ रही है और बिलकुल ही हरा भरा है चारों और आप देख सकते हैं यह देखें कितना बड़ा बड़ा गास है यह अब हम हैं खंडियार नामक जगा के नीचे जहां पर जो है रोमा और भोड़ा स्वासियों की अध्वारी है ग्रम पंचाइद मंगली के यह दो गाउं है तो थोड़ा आगे जाकर मैं आपको दिखाता हूँ कि कहां पर यह दो आरी पड़ती है तब तक वीडियो में बने रहे देखें यहां पर भी पानी निकलता है की की कीई है दूका फन्हून दूका परसका दया देखें यह है महलवार धार आप देख सकते हैं और सामने जो है यह जरना कितना सुन्दर दिखाई देरा मैं थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ आपको यह देखिए और उपर है भी देख सकते हैं आप चांद हो देखिए देखिए इस सुन्दर से दिखे को यह देखिए इस हर्याली को बिलकुल घास ही घास है ही हाँ और और यह दैंकन में मुझें जब पहुंच गए कि गड़ी देर पहले आपके साथ जिखर किया था यह हैं। खंडियार तो यहां पर रहते हैं लोग गर्मी के टेम में अपने द्वारी में तो यह जो है ग्रम पंचाइद मंगली के गाउं भोडास और गाउं रोमा के लोग रहते हैं यहां पर द्वारी में यह आप देख सकते हैं काफी ही ज्यादा सुन्दर यहां का जो द्रिश्य है आप देख सकते हैं बिल्कुल हर्याली हर्याली तो वीडियो काफी लबी बन चुकी है तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए चैनल पर बने रहिए आप सभी का धन्यवाद